Hello everyone, welcome back to my channel Cooking Tales By Sisters और आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि diwali का त्यौहार आ चुका है, भाई दूज भी आने वाली है, तो इस पे हम लोग सोचते हैं हमेशा कि कुछ ना कुछ डिफरेंट बनाया जाए और अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करा जाए। तो आज मैं पूरी diwali की स्पेशल थाली लेके आई हूँ, जिसमें से आप कुछ भी बना सकते हैं। इसमें सारी डिफरेंट रेसिपीज हैं, तो आप इसमें से कुछ भी बना के ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि आज मैंने स्पेशल थाली में क्या-क्या बनाया है। तो सबसे पहले बनाए हैं हमने मिक्स वेजिटेबल राइस, ये प्लेन राइस है, उसमें वेजिटेबल्स हैं। फिर बनाया हमने रायता, आलू गोभी, अचारी मिक्स वेज, उसके बाद है हमारी मसाला चाप, पालक आलू नगेट या फिर आप कह सकते हैं पाल, पालक आलू कोफ्ता, फिर है रसगुल्ले, ये भी हमने बनाए हैं रसगुल्ले घर पे ही। फिर है स्नैक्स में नगेट, आप इसे भी रख सकते हैं। ये आलू का स्नैक होता है, बच्चों को बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। उसके साथ बनाई है हमने पालक की पूरियां और फिर हमने बनाई है इसमें आलू की चाट। इसमें दही बड़े, पापड़ी चाट और सब हम अलग वीडियोस में डाल सकते हैं। अगर आपको वो सब वीडियोस देखनी है तो लिंक में उसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले चाप बनाने से। तो ये फ्रेंड्स, हमने आधी किलो चाप ली है। ये इस तरह से जो आइसक्रीम स्टिक्स आती हैं उनके ऊपर आती है, आप इसे मार्केट से ले सकते हैं। उसके साथ लिए हमने हल्दी थोड़ी सी। तो चलिए सबसे पहले हम एक बड़े बर्तन में, आप बड़ी कढ़ाई हो या भगोना हो, उसमें पानी लेंगे और उसमें जब पानी में एक बॉयल आ जाएगा उसके बाद अपनी सारी चाप उसके अंदर डाल देंगे और उनको डालने के बाद हम इसमें थोड़ी सी हल्दी डालेंगे और अगर आप चाहें तो यहाँ पे एक चम्मच नमक भी डाल सकते हैं। और ये देखिए हमारी चाप बॉयल हो रही है और इनका बॉयल होने का कि हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है, ये साइन होता है कि ये जो सारी चाप हैं ये ऊपर आ जाती हैं, सरफेस पर फ्लोट करना शुरू कर देती हैं। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाती हैं तो हमारी सारी चाप बॉयल हो चुकी हैं। हम इनको अलग किसी बर्तन में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। तो जब तक ये ठंडी होती हैं तब तक हम अपना पालक बॉयल कर लेते हैं, क्योंकि आज हम पालक पूरी और पालक का नगेट भी बनाने वाले हैं। तो ये देखिए हमने सारा पालक इसमें डाल दिया है और आप पालक को डालने के बाद एक से दो बार उसे चला दें, ऊपर नीचे कर दें, जिससे कि पालक कहीं से भी कच्चा ना रहे। और इसे ढक के पकाएं, मैंने भी इसे ढक के ही पकाया था। तो जब पालक पक चुका है हम इसे ड्रेन करके किसी स्ट्रेनर में रख देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। और इधर हमारी चाप ठंडी हो चुकी है। तो ये देखिए आपको कैसे निकालनी है, स्टिक को पकड़ना है और खींच के निकाल लेनी है। और फिर इसके बाद आप आधा आधा इंच के इसके टुकड़े कर सकते हैं। अगर आपको और छोटे टुकड़े करने हैं तो कर सकते हैं, वरना इतना सफिशिएंट है। तो ये है हमारे सारे टुकड़े और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है हल्दी डालने की वजह से इनके ऊपर। अब हम क्या करेंगे कि अब हमको ये जो सारे हमारे चाप के पीसेस हैं हमें इन्हें फ्राई करना है। आप चाहें तो इन्हें शैलो फ्राई भी कर सकते हैं या डीप फ्राई। मैंने इन्हें डीप फ्राई करा है। तो ये देखिए मैंने लिया है सरसों का तेल, क्योंकि मैं ज्यादातर घर का है तो इसे ही यूज करती हूँ।
और ये एक एक करके हम सारी चाप डाल देंगे। आप प्लीज़ थोड़ा आराम से डालें क्योंकि इस टाइम पे तेल थोड़ा चटकता है। तो ये देखिए एक एक करके हम सारी चाप डाल देंगे और इसे अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक हमें तलना है। आप जल्दी मत निकालिएगा वरना ये ज़्यादा कच्ची रह जाएगी और मीडियम आँच पे करना है, ज़्यादा तेज पे भी नहीं करना है। मीडियम फ्लेम करके आपको फ्राई करनी है जिससे कि ये अच्छी तरह अंदर से कच्ची ना रहे, फ्राई हो जाए। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं, ये फ्राई हो चुकी है। तो ये देखिए, ये बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, आप देख सकते हैं। इससे आपको पता चल रहा होगा कि मीडियम फ्लेम पे कितनी अच्छी और अंदर से भी बिल्कुल पक चुकी है। ये लिए हमने चार बारीक कटे हुए प्याज, पाँच टमाटर का पेस्ट, नमक, हल्दी, जीरा, धनिया पाउडर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, सात आठ लहसुन की कलियाँ, इन दोनों को पीस लेंगे। कश्मीरी मिर्च, तेज पत्ता, दो इलायची और चार पाँच लौंग लिए हैं हमने। और ये है एसडीएस का चाप मसाला। ये कोई मैं प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, लेकिन इसे मैं यूज़ करती हूँ, इसलिए बता रही हूँ, क्योंकि इसे डालने के बाद हमें इसके बाद कोई मसाला डालने की ज़रूरत नहीं होती। इसके अंदर इवन की नमक तक होता है। अगर आप नमक तेज खाते हैं तो डालिएगा, अदरवाइज़ इस चाप के अंदर नमक, मिर्च सब चीज़ होती है, तो हमें अलग से कुछ भी नहीं डालना होता है, हल्दी तक नहीं डालनी होती है। तो ये देखिए, ये दो पैकेट होते हैं, ढाई सौ ग्राम अगर आप चाप यूज़ कर रहे हैं तो एक पैकेट यूज़ करें। मेरी आधा किलो चाप है तो इसलिए मैं इन दोनों पैकेट्स का यूज़ करूँगी। तो ये देखिए, इतना मसाला निकला है दोनों पैकेट्स के अंदर। तो चलिए हम सबसे पहले अपना एक खल्लड़ ले लेते हैं, या फिर आप सिलबट्टे पे भी कर सकते हैं। इसे प्लीज़ मिक्स, मिक्सी में मत बनाइएगा पेस्ट, अगर आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है तो बना सकते हैं। मैं इन्हें खल्लड़ में ही कुटूँगी जिससे कि ये थोड़ा दरदरा सा कुटेगा। और आप चाहें तो इस टाइम पे इलायची और वो लाल मिर्ची या फिर तेज पत्ता वगैरह भी आप डाल के उसे कूट सकते हैं। तो ये हमने निकाल लिए हैं। ये देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट हो चुका है। इधर रखेंगे हम अपनी कढ़ाई, उसमें करेंगे तेल गरम। फिर हम सबसे पहले डालेंगे इसमें तेज पत्ता, उसके बाद डालेंगे हम इसमें इलायची, फिर डालेंगे हम लोग जीरा पाउडर और उसके बाद डाल देंगे हम अपना अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें हमने लौंग भी डाल चुके हैं जब हमने इलायची डाली थी उसी टाइम पे। फिर डालेंगे हम इसमें प्याज और इसको अच्छा सा गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे भूनेंगे। और ये देखिए हमारा प्याज हो चुकी है, तो अब हम इसमें मसाले डाल लेंगे। सबसे पहले डालेंगे इसमें हल्दी दो चम्मच, फिर डालेंगे इसमें अपनी कश्मीरी मिर्च और इन फिर डाल के नमक डाल के इनको अच्छे से हम लोग मिक्स कर लेंगे। कश्मीरी मिर्च तेल में ही डालेगा, उससे कलर बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी में। फिर इसी टाइम पे हम डाल देंगे अपना चाप मसाला और आधा मिनट तक भूनने के बाद उसमें हम अपने टमाटो की प्यूरी डाल देंगे और फिर इसे अच्छे से पकने देंगे। स्लो फ्लेम करके पकाइएगा इस मसाले को, तभी मसाले का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। जब तक आपका ऑयल सेपरेट ना हो जाए तो तेज फ्लेम पे ना करें, मंदी फ्लेम पे ही इसे आप बहुत अच्छे से पकने दें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मसाले का ऑयल अलग हो चुका है, आपको वीडियो में दिख रहा होगा। इसके बाद सिर्फ़ हम दो चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, उसको मिक्स करेंगे और उसे एक मिनट तक और पकने देंगे। तो ये देखिए हमारा मिक्सचर हो चुका है इसका रेडी। अब हम इसमें जो हमारी चाप है बस उसको डाल देंगे। इसी टेम्परेचर तक हमें इसे पकाना है, इसी कंडीशन तक आप सोच सकते हैं कि बिल्कुल उसका ऑयल अलग होना चाहिए। ये देखिए अब इसमें हम सिर्फ़ चाप डालेंगे, उसे अच्छे से कम से कम एक दो मिनट तक इसे भूनते रहेंगे इसमें मिला मिला के। और ये भी स्लो फ्लेम ही रखनी है, फ्लेम तेज नहीं करनी है और जब हो जाए उसके बाद हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। प्लीज़ फ्रेंड्स, इसमें गर्म पानी ऐड करिएगा क्योंकि उससे टेस्ट मेंटेन रहता है। अगर आप ठंडा पानी यूज़ करेंगे तो टेस्ट थोड़ा कम हो सकता है और कलर में भी डिफरेंस आ सकता है। तो देखिए, हमने पानी डाल दिया था, उसके बाद इसमें बॉयल आ चुका है। हम इसे पाँच छह मिनट तक पकाएँगे और ये हमारी चाप बनके हो चुकी है बिल्कुल रेडी। तो चलिए अब हम पालक की सब्ज़ी बना लेते हैं। तो ये है पालक की प्योरी फ्रेंड्स, जो हमने पालक बॉईल किया था उसे हमने प्योर कर लिया। इसके बाद है दो प्याज, चार बारीक कटे हुए टमाटर, जीरा पाउडर, नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, लाल मिर्च, कश्मीरी मिर्च, अदरक बारीक कटा हुआ, लहसुन बारीक कटे हुए, ये है हींग, तेज पत्ता और ये लिए हैं हमने इसमें सूखी लाल मिर्च। तो चलिए सबसे पहले हम कर लेते हैं अपनी कढ़ाई को गरम और कढ़ाई गरम करने के बाद हम इसमें धीरे धीरे अपने मसाले डालेंगे। सबसे पहले डालेंगे इसमें तेज पत्ता, फिर डालेंगे लाल मिर्च, उसके बाद जाएगा इसमें जीरा और जैसे ही हमारे सारे मसाले हो जाएँगे इसमें डालेंगे फिर हम लहसुन कटा हुआ और फिर अदरक बारीक कटा हुआ और उनको अच्छे से ब्राउन होने देंगे। और जैसे ही हमारा लहसुन और अदरक ब्राउन हो जाएगा हम इसमें अपनी प्याज डाल देंगे और उसको साथ प्याज को भी अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसमें भूनेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हमारी जो ग्रेवी है वो बहुत अच्छी तरह से बननी चाहिए। अगर आपकी ग्रेवी अच्छे से नहीं बनती है तो सब्ज़ी में कम फ्लेवर आता है, इसलिए आप ग्रेवी पर ज़्यादा ध्यान दें और उसे मीडियम फ्लेम पे ही ज़्यादातर पकाएँ। आप किसी की भी ग्रेवी अगर बनाते हैं तो ये देखिए इधर हमारी प्याज भी अच्छी तरह हो चुकी है, तो हम इसमें अपने मसाले डाल लेते हैं। सबसे पहले डालेंगे हम इसमें अपनी कश्मीरी मिर्च, फिर डालेंगे हम इसमें अपनी लाल मिर्च, हल्दी दो चम्मच, दो चम्मच धनिया, सूखा धनिया जो था, फिर डालेंगे इसमें नमक स्वाद अनुसार और इन सारे मसालों को हम 30 सेकंड तक पकाएँगे। उसके बाद हम इसमें जो हमारे बारीक कटे हुए टमाटर थे हम उनको डाल देंगे और उसको भी अच्छे से चला चला के उसे अच्छे से पकाना है मैश करके। तो ये देख सकते हैं कि मेरी ग्रेवी कैसी हो चुकी है जो हम पालक की बना रहे थे। अब ये इसका बिल्कुल सही टाइम है कि हम इसमें अपने पालक की जो प्योरी है हमारी उसको ऐड करेंगे। और अगर आप चाहें फ्रेंड्स तो इसमें चॉप टमाटो की जरा आप टमाटो प्योरी का भी यूज कर सकते हैं। मैंने टमाटो चॉप ही यूज करे थे क्योंकि हमारे घर पे ऐसे ही प्रेफर करते हैं खाना। अब इसमें हम पालक डाल देंगे और उसका जो बचा हुआ है उसमें भी पानी डालकर अच्छे से जो बचा हुआ पानी है उसको इसमें डाल देंगे। मिक्सर जार में जो भी बचा हुआ होता है उसमें आप पानी डालकर घुमा लें और उसी को डाल दें, उसको वेस्ट ना जाने दें, इसी सब्जी में डाल लें। अब इसे हम एक दो मिनट तक अच्छी तरह पकाएँगे और ये हमारी पालक की सब्जी हो चुकी है। लेकिन इसके साथ यूज करे जाने वाले जो नगेट्स हैं हम वो बनाएँगे। आप इसमें पानी अपने हिसाब से डाल सकते हैं, आपको पता होगा कि कितना ज्यादा गाढ़ा या कम करना है। तो ये लिए मैंने कद्दूकस करे हुए आलू, अरारोट, लाल मिर्च और ये लिया है मैंने नमक। तो जो हम आप कह सकते हैं नगेट या आलू के कोफ्ते बनाने वाले हैं पालक की सब्जी के लिए, उसके लिए यूज़ करा है। तो ये आप आलू कद्दूकस करके यूज़ करें, फोड़ेंगे तो उसमें बड़े बड़े चंक्स रह जाते हैं, उससे कोफ्ते फटने का डर रहता है। मैंने दो चम्मच बड़े अरारोट लिया है, दो चम्मच लाल मिर्च और नमक स्वाद अनुसार आप जैसे भी खाते हो। इसको फिर हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप पूरा अच्छे से मिक्स करें और चम्मच से ज़्यादा आप हाथ से करें, क्योंकि आप जानते हैं हाथ से हम ज़्यादा अच्छी तरह से वो सारी चीज़ें मिक्स कर सकते हैं। और जब ये हमारा पूरा अच्छे से मिक्स हो जाएगा, इसमें आप चाहें तो हरा धनिया भी डाल सकते हैं, हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन हरी मिर्च डालने से कोफ्ते फटने का डर रहता है। तो ये देखिए, ये हमारा कोफ्ते का मिक्सचर हो चुका है रेडी। अब मैं आपको बता देती हूँ कि कोफ्ते कैसे बनाने हैं। मैं आज कोफ्ते गोल नहीं बना रही हूँ, मैं थोड़ा नगेट यानी कि लंबे लंबे जैसे फ्रेंच फ्राइज टाइप में बनाने वाली हूँ। और आप इन्हें थोड़ा पतला रखेंगे, मेरे थोड़े मोटे हो गए थे तो वो सब्जी में डालने के बाद और ज्यादा स्वेलन अप हो गए थे। तो ये देखिए, आप चाहें तो ऐसे भी बना सकते हैं और अगर आपको गोल ही बनाने हैं तो आप गोल भी बिल्कुल राउंड शेप देके बना सकते हैं। ये बिल्कुल जैसे हम वो बनाते हैं टिक्की आलू की, उस तरह का पेस्ट हो जाता है हमारा, तो उससे बड़े आसानी से बन जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती है। तो ये देखिए, हमारे सारे नगेट हो चुके हैं। अब हम इसमें कढ़ाई में तेल ले लेंगे और अच्छी तरह गर्म कर लेंगे। उसके बाद सारे कोफ्तों को इसमें डाल देंगे और इसे भी हम मीडियम गैस पे ही आपको फ्लेम करना है। आप थोड़े कम डालें, मैंने थोड़े ज्यादा डाल दिए थे, लेकिन वो एक दूसरे से फिर थोड़ा स्टिक भी हो गए थे, तो इसलिए थोड़े डालें और एकदम से कोफ्तों को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है और फिर निकाल लेना है। I am sorry, fry करना है और फिर निकाल लेना है। तो ये देखिए, हमारे सारे कोफ्ते हो चुके हैं फ्राई। उसके बाद जब ये फ्राई हो जाएँगे, उसके बाद ये मेरे पास एक आलू है बड़ा कटा हुआ, ये रॉ आलू है कच्चा मतलब, उसको भी मैं इसमें फ्राई कर लूँगी क्योंकि मैं आज आलू की चाट भी बनाने वाली हूँ, तो आप भी उसको साथ के साथ कर सकते हैं। तो चलिए, ये भी हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब बना लेते हैं मिक्स वेज। तो देखिए, मिक्स वेज के लिए मैंने ली है सबसे पहले बीन्स। इस बीन्स को मैंने एक एक इंच लंबे टुकड़ों में काट लिया है। फिर लिया है गाजर, गाजर को भी मैंने ऐसे लंबे ही काटा है। फिर मैंने आलू लिए हैं, आलू आप फ्रेंच फ्राइज की तरह काट सकते हैं। फिर लिया है गोभी, उसके बाद है मटर, उसके बाद लिया है मैंने जीरा, नमक और ये है अचारी मसाला। आपको कहीं भी अवेलेबल हो जाएगा, आप कह दीजिए अचारी मसाला दे दीजिए, अचारी आलू मसाला, उसे भी डाल सकते हैं। और इसके अंदर सब चीज होती है, इसलिए हमें कुछ भी डालने का जरूरत नहीं है। अगर आप नमक थोड़ा तेज खाते हैं तो डाल सकते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई लेंगे, उसमें डालेंगे तेल, उसे गर्म करेंगे और सबसे पहले जो भी हमारी वेजिटेबल्स हैं उनको इसमें डाल देंगे और उनको हल्का हल्का भुनेंगे। इसलिए इसमें आप थोड़ा तेल ज्यादा लें जिससे कि जो सब्जियाँ हैं वो एक दूसरे से स्टिक ना हो और ये बहुत खिली खिली जैसे हम तल के बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसी ही मिक्स वेज बन जाती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल टाइप में। तो इसको हम हल्का सेलो फ्राई कर देंगे और इसको ढक के एक दो बार अच्छे से चला लेंगे। तो इतनी देर में जब हमारी मिक्स वेज होती है, इतनी देर में अपना आटा मल लेते हैं। ये है आटा लिया है हमने, ये लिया है हमने पालक की प्योरी और लिया है हमने नमक। तो हम आटा लेंगे, उसमें सबसे पहले डालेंगे हम पूरी पालक की प्योरी जो भी है हमारी। उसके बाद डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा नमक और नमक डालने के बाद जो है हम इस आटे में क्या करेंगे कि जो ये पालक की प्योरी है इसी को मिक्स कर लेंगे। इसमें हम अभी पानी नहीं डालेंगे। जितना हो सकता है आप इस पालक की प्योरी की हेल्प से ही आटे को गूंथिएगा। जब आपको लगे कि ये थोड़ा टाइट हो रहा है उस टाइम पे आप इसमें हल्का हल्का पानी डाल के और इसको गूंथ सकते हैं। उससे ज्यादा पानी यूज नहीं करना है क्योंकि पालक से ही आधे से ज्यादा आटा हमारा गुथ जाता है। तो ये देखिए इधर एक बार और सब्जी को हम चला लेते हैं। ये देखिए ये हो, हो चुके हैं, हल्का सा और रह गया है। तो इसमें हम क्या करते हैं, अब अपना मसाला डाल देते हैं क्योंकि ये आधे से ज्यादा हो चुके हैं। तो अपना अचारी मसाला लेंगे, इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इवन कि इसमें सौंफ, जीरा, राई सब होता है, हल्दी, नमक, मिर्च, खटाई वगैरह सब। अगर आप इस मसाले को डालते हैं तो आपको कुछ भी डालने की जरूरत नहीं होती। तो ये देखिए बिल्कुल हो चुका है, सिर्फ एक मिनट और पकाना है। तो इसमें लास्ट में हम मटर डाल देते हैं और ये सब्जी हमारी एक मिनट तक और पकाएँगे और ये बन चुकी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारी सब्जी हो चुकी है रेडी। आप देख सकते हैं कि कितनी खिली खिली बनी है, कोई भी सब्जी एक दूसरे से स्टिक नहीं हुई है। तो इस तरह से भी आप बिल्कुल खिली खिली मिक्स वेज बना सकते हैं। तो चलिए अब बना लेते हैं फ्रेंड्स हम आलू गोभी। तो हम सबसे पहले कढ़ाई लेंगे, उसमें रखेंगे तेल, तेल को गर्म होने देंगे और ये आलू और गोभी हमने काटे हैं। तो इसको हम सबसे पहले आलू गोभी को जीरा डालेंगे तेल में और उसके बाद डायरेक्ट आलू गोभी डाल देंगे, कोई भी हम इसमें मसाला नहीं डालेंगे। आप देखिएगा इस तरह से भी आलू गोभी बहुत टेस्टी और फ्राई बिल्कुल जैसे होते हैं ना अलग अलग फ्राई करके जब हम बनाते हैं वही टेस्ट आता है। तो हम पहले गोभी डाल देंगे, उसको थोड़ा मिलाएँगे, उसके बाद डालेंगे हम आलू और उसे ढक के कम से कम पांच से दस मिनट तक इसे हम पकाएँगे। आप देख सकते हैं जब भी आपका हो जाए। और इस टाइम पे गैस को आप थोड़ा स्लो ही रखिएगा, अदरवाइज नीचे से सब्जी लग सकती है। तो ये देखिए ये हमारी हो चुकी है। आप डाल लेते हैं इसमें मसाले। इसमें डालेंगे दो चम्मच हल्दी, दो चम्मच लाल मिर्च, दो चम्मच सूखा धनिया, गरम मसाला एक चम्मच, दो चम्मच खटाई और सारे मसालों को हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे और नमक स्वाद अनुसार आप अपना डाल सकते हैं। तो ये देखिए हमने मिला लिया है। हम इसे एक मिनट तक और पकाएँगे। बस मसाले डालने के बाद एक से दो मिनट तक ही पकाना है आपको। और ये देखिए हमारी आलू गोभी बनके हो चुकी है बिल्कुल रेडी। इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए डालेंगे हम हरी मिर्च और डालेंगे हरा धनिया। तो चलिए अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ जो है वेजिटेबल पुलाव। तो ये देखिए सबसे पहले लिया है मैंने बासमती चावल, ये मैंने बॉईल कर लिए थे। फिर लिया है मैंने बीन्स, गाजर छोटी छोटी कटी हुई, मटर, जीरा, देसी घी लिया है ये मैंने एक बड़ा चम्मच और लिया मैंने नमक। तो सबसे पहले हम कढ़ाई रखेंगे, कढ़ाई में देसी घी डालेंगे। आप देसी घी में ही बनाएं तो ये चावल ज्यादा टेस्टी लगते हैं और नमक डालने से इनमें बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो जैसे ही हमारा देसी घी गर्म हो जाएगा उसमें डालेंगे हम जीरा। उसके बाद जो हमारी बारीक कटी हुई गाजर है और बीन्स है उसे डालेंगे। मटर अभी नहीं डालनी है, पहले गाजर और बीन्स को अच्छे से हम पका लेंगे क्योंकि ये थोड़ा ज्यादा टाइम लेती हैं। तो इनको पकाने के बाद जैसे ही ये पक जाएँगी, इसमें नमक भी आप इसी टाइम पे डाल दीजिएगा जिससे कि जल्दी पक जाए। तो ये देखिए हमारी गाजर और बीन्स हो चुकी हैं। इसमें हम डाल देंगे मटर और इसे आधा मिनट और पकाएँगे क्योंकि मटर जल्दी हो जाती है, ये सफल मटर है।
तो ये देखिए, उसके बाद डाल देंगे हम अपने इसमें राइस और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देखिएगा कितने खिले खिले, क्योंकि इसमें देसी घी पड़ा हुआ है। आपके वेजिटेबल जीरा राइस बन के रेडी हो चुके हैं और इसमें नमक भी है तो ये रॉ भी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए अब चल लेते हैं, कर लेते हैं अपनी चाट की तैयारी। ये है हमारी दही, सौंठ, हरे धनिए की चटनी, जीरा पिसा हुआ, ये भुना हुआ जीरा है, फिर लाल मिर्च और नमक। ये हमारे आलू जो हमने तले थे, ये देखिए कितने क्रिस्पी हो चुके हैं। तो सबसे पहले हम अपने आलू लेंगे, उसमें डाल देंगे दही हम खूब सारा, क्योंकि हम ये आलू चाट बनाए तो अच्छी सी खट्टी मीठी बननी चाहिए। उसके बाद डालेंगे हम इसमें सौंठ, फिर डालेंगे हम इसमें हरे धनिए की चटनी। हरे धनिए की चटनी आप अपने हिसाब से चटपटी बना सकते हैं, आप कम चटपटी खाते हैं तो कम भी बना सकते हैं। फिर इसके ऊपर हम डालेंगे अपने थोड़े से मसाले, जैसे कि सबसे पहले लेंगे हम नमक और इसके स्प्रिंकल कर देंगे इसके ऊपर नमक को। फिर लेंगे हम अपनी लाल मिर्च लाल मिर्च स्प्रिंकल कर देंगे। उसके बाद जो भुना हुआ जीरा है हमारा, हम वो लेंगे और डाल देंगे। और ये देखिए, हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी आलू की चाट बन के रेडी है। ये बिल्कुल टिक्की का फ्लेवर देती है, जैसे कि जो टिक्की आती है उसकी तरह। और ये देखिए, हमारा आटा था रेडी, इसे दस मिनट हमने रख दिया तो और सॉफ्ट हो गया है। इससे बना लेते हैं हम पूड़ियाँ अपनी। तो हम छोटी छोटी लोई तोड़ेंगे इसमें से जो पूड़ी के साइज़ की होती हैं और फिर बेल लेंगे। मैं इसे ज़्यादा स्पीड में दिखा रही हूँ क्योंकि पूड़ियाँ सबको बेलनी आती हैं तो आप बेल सकते हैं बिल्कुल राउंड राउंड गोल गोल पूड़ियाँ। तो ये देखिए हमारी पूड़ियाँ हो चुकी हैं रेडी। अब कर लेते हैं हम अपना तेल गरम, उसमें डालेंगे। ये देखिए मैंने डाल के देखा तेल हो चुका है तो हम अपनी पूड़ियाँ डालेंगे। और ये देखिए हमारी पूड़ी बिल्कुल गुब्बारे की तरह फूलती आएगी और ये हमारी पूड़ी भी सिक्के हो चुकी है रेडी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने जल्द जल्दी से सारी रेसिपीज बना ली हैं, आप देख सकते हैं इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगा। और पालक की पूड़ी बच्चों के लिए वैसे भी अच्छी रहती है। तो देखिए एक एक करके हम अपनी सारी पूड़ी सेकेंगे और ये बहुत अच्छी हमारी पूड़ियाँ होती जा रही हैं, सारी फूल चुकी हैं। और इन पूड़ियों के होने के बाद हम अपनी लास्ट रेसिपी बनाए जा रहे हैं, जो है रसगुल्ले। तो इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं रसगुल्ले की रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ, क्योंकि ये पहले से ऑलरेडी मेरे यूट्यूब चैनल पे है। और अगर मैं इसको डालती तो मेरी वीडियो जो है वो और लेंदी हो जाती। तो इसकी रेसिपी जो है वो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आप जाके देख सकते हैं। ये मैंने रेडी टू ईट मिक्स से बनाए हैं और ये बहुत सॉफ्ट और बहुत अच्छे बने थे, तो आप वहाँ से इसका डिस्क्रिप्शन लिंक्स में से वीडियो देख सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी पूरी दीपावली स्पेशल थाली बनके रेडी है। आप भी अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स को इसे ज़रूर खिलाएं, अपनी फैमिली के साथ ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको मेरी कि आपको मेरी Diwali thali कैसी लगी। Thank you everyone, please like, share and subscribe my channel.